में सुहागिन महिलाएँ ये चार चीजें किसी दूसरी स्त्री को भूल से भी ना दें, पति पर आता है घोर संकट। अतः पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक ध्यान से अवश्य देखें। दोस्तों, श्रावण के महीने में अगर सुहागिन महिलाएँ हरे रंग की चूड़ी यहाँ पर बाँध देती हैं तो उन पर माता गौरी और भगवान शिव की विशेष कृपा होती है और उनके जीवन से दुख दरिद्रता का नाश होता है। लेकिन वहीं अगर sawan के महीने में सुहागिन महिलाएँ अपनी ये चार चीजें किसी दूसरी स्त्री को भूल से भी दे दे तो उसे गरीब और दरिद्र बनने से कोई नहीं रोक सकता। दोस्तों, sawan का महीना हिंदू धर्म में सबसे अधिक पवित्र माना जाता है, क्योंकि sawan का महीना भगवान शिव और माता पार्वती को अत्यंत प्रिय है। कहा जाता है कि इसी महीने में भगवान शिव पृथ्वी पर पधारते हैं और अपने भक्तों की मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। शिव पुराण के अनुसार श्रावण मास को शिव पूजन के लिए सर्वश्रेष्ठ माना गया है। इस मास में शिव जी की पूजा करने से समस्त मनोरथ पूर्ण होते हैं और उत्तम फलों की प्राप्ति होती है। दोस्तों, भगवान शिव देवों के देव है और मां पार्वती जगत जननी आदिशक्ति हैं। शिव पार्वती के मिलन से ही इस ब्रह्मांड का निर्माण हुआ है। sawan का महीना शिव पार्वती को सबसे अधिक प्रिय है। इस महीने में भगवान शिव और माता पार्वती धरती पर प्रकट होते हैं और अपने भक्तों को आशीर्वाद देते हैं। इसलिए आप इस पवित्र sawan के महीने में शिव पार्वती की आराधना जरूर करें। दोस्तों, शिवजी तो भोलेनाथ है, वे अपने भक्तों में कभी भेदभाव नहीं करते। जो अनाथ है, जिनके माता-पिता नहीं है, शिव पार्वती ही उनके माता-पिता होते हैं। जो भी सच्चे हृदय से शिव पार्वती को अपना माता-पिता मानता है, वो संसार के सभी दुखों से मुक्त होकर शिव पार्वती के स्थान कैलाश में जाता है। जो शिव पार्वती की पूजा करता है, उसे कभी दुख दरिद्रता का सामना नहीं करना पड़ता। दोस्तों, शिव जी को प्रसन्न करना बहुत ही आसान कार्य है। आप एक लोटा जल चढ़ाकर भी शिव जी को प्रसन्न कर सकते हैं। शिवलिंग पर सच्चे हृदय से ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए जल चढ़ाने से शिव जी तुरंत प्रसन्न हो जाते हैं। दोस्तों, शिवजी आपसे कुछ नहीं मांगते। शिवजी सदैव ही अपने भक्तों को देते रहते हैं। भक्तों की चाहे कोई भी मनोकामना हो, शिवजी उसे बस यूँ ही दे देते हैं। इसी कारण से उन्हें भोलेनाथ कहा जाता है। दोस्तों, श्रावण का महीना प्रेम का महीना भी माना जाता है।